तो दोस्तों आज 18 अगस्त 2022 और आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए gayatri highways ltd का complete share analysis. और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें अतुल जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। बिना स्किप किए हुए आप इस video को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। इस video में सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों video की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपनी बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आपको एक नज़र दिखा देता हूँ। तो ये है इस कंपनी का जून 2022 का फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट। रेवेन्यू पे कंपनी को प्रॉफिट हुआ ईयर ऑन ईयर लगभग 62% के आसपास। नेट इनकम में प्रॉफिट में रहा कंपनी साढ़े उन्नीस परसेंट का इस साल में। नेट प्रॉफिट मार्जिन हुआ है कंपनी को इस साल में लगभग 50% का। और ऑपरेटिंग इनकम में कंपनी 100% के आसपास प्रॉफिट में है इस साल में। ठीक है, तो मैं आपको इस कंपनी का एक बार दिखा देता हूँ फंडामेंटल, तो लेके चलता हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। तो हम आ चुके हैं स्क्रीनर डॉट इन पे। आपको शॉर्टकट में बता दूं, ये कंपनी जो है ये कंस्ट्रक्शन पे काम करता है। इस कंपनी का आप टोटल मार्केट कैप देख सकते हो, 24 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। करंट शेयर प्राइस एक रुपये पे आ चुका है और लोएस्ट प्राइस रहा इस साल में इस कंपनी का 50 पैसा, आठ आना। ठीक है, हाईएस्ट प्राइस 127, एक रुपया सत्ताईस पैसे पे आ चुका है। कंपनी का वैल्यूएशन मैं आपको बता दूंगा video के अंत में। यहाँ पे बुक वैल्यू रहा कंपनी का लगभग साढ़े इकतालीस परसेंट का नेगेटिव, और यहाँ पे देख सकते हो माइनस पे है। ठीक है, कंपनी जो आपको डिविडेंड नहीं देता है, इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर 37% माइनस पे जा चुका है। कंपनी का इस वक्त फेस वैल्यू आपको देखेंगे तो 2 रुपये का है। तो चलिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके इंपॉर्टेंट चीज़ें सब देख लेते हैं पहले। तो आपको ध्यान रखना है कंपनी का जो 99% होल्डिंग हो वो प्लेज है, ठीक है, गिरवी रखा हुआ है। यहाँ पे मैं आपको इस कंपनी का सेल्स और एक्सपेंस दिखा देता हूँ। तो सेल्स और एक्सपेंस देख, देखेंगे तो कंपनी इस वक्त माइनस पे चल रहा है। यहाँ पे sixty three percent, sixty three crore का कंपनी का जो है ये आपका एक्सपेंस हुआ है इस क्वार्टर में, जून के क्वार्टर में। कंपनी का सेल हुआ है 26 करोड़ का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी लॉस पे रहा 37 करोड़ पे। ठीक है, हालांकि अगर आप देखेंगे लगातार तो इसका 39 करोड़ मार्च के क्वार्टर में कंपनी लॉस पे था, बट यहाँ पे 37 करोड़ लॉस पे है। ठीक है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कंपनी 71 करोड़ लॉस पे है। यहाँ पे नेट प्रॉफिट में कंपनी को 71 करोड़ का लॉस हुआ है। तो लॉस हो रहा है डेफिनेटली, जिसके कारण कंपनी का शेयर प्राइस भी आपको इस वक्त सस्ते प्राइस में मिल रहा है। कंपनी का अगर year on year on year देखेंगे तो तीन दो सौ बत्तीस करोड़ का एक्सपेंस हुआ है इस साल में कंपनी का, 100 करोड़ का कंपनी का सेल हुआ है, 132 करोड़ कंपनी लॉस पे है। नेट लॉस हुआ है कंपनी को इस साल में 280 करोड़। ठीक है, 280 करोड़ लॉस हुआ है। 2020 में 329 करोड़ था, फाइनली 2021 में 297 करोड़ हो चुका है, बट यहाँ पे धीरे धीरे लॉस को कवर कर रहा है कंपनी। इस, इस साल में दो हज़ार दो सौ अस्सी करोड़ का लॉस पे है कंपनी।
और कंपनी का अगर बैलेंस शीट देखेंगे तो बैलेंस शीट में भी आपको लगभग ठीक ठाक दिखेगा, हालांकि थोड़ा सा जो है लाइबिलिटीज़ और एसेट वगैरह धीरे धीरे थोड़ा सा घट रहा है, तो ये चीज़ें ध्यान रखना होता है। मैं आपको इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा देता हूँ। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो एक अच्छी बात आपको यहाँ पे दिखेगा दोस्तों कि एफ I S का बहुत अच्छा खासा निवेश है इस कंपनी में। Four point zero eight percent का अभी भी निवेश है एफ I S का। प्रोमोटर्स का होल्डिंग शानदार है, sixty one point fifteen percent का होल्डिंग है। यहाँ पे थर्टी फोर परसेंट का लगभग होल्डिंग है पब्लिक का, ठीक है। तो ओवरऑल दोस्तों अगर आप पेनी स्टॉक्स देखते हैं तो आपको लगभग सारे पेनी स्टॉक्स का सेम ऐसा ही दिखेगा, लेकिन यहाँ पे अच्छी बात यह है कि जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है कंपनी का, शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही शानदार है। तो कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न के मुताबिक ठीक ठाक है कंपनी का जो फंडामेंटल है, लेकिन आप पेनी स्टॉक्स में अगर आप फंडामेंटल देखेंगे तो आप बिल्कुल निवेश नहीं कर पाएंगे, कभी निवेश नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सारे के सारे पेनी स्टॉक्स में आपको ऐसे ही दिखता है। तो अभी मैं आपको इस कंपनी का चार्ट पैटर्न चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके दिखाता हूँ और यहाँ पे देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। तो चार्ट पैटर्न के मुताबिक आज मार्केट चालू है, आज के दिन आप देख सकते हो 5.26% का रिटर्न दे चुका है। अगर आप वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो एवरीडे 5% का चार्ट पैटर्न इस वक्त इस कंपनी में जारी है। इस हफ्ते में 25% का शानदार रिटर्न दे चुका है। मंथली चार्ट पैटर्न के मुताबिक 53%, एक महीने के अंदर 53% का रिटर्न दे चुका है ये कंपनी। तो डेफिनेटली एक ब्रेकआउट दे के अपर सर्किट की ओर चलने की पूरी कंपनी जो है तैयारी में है। सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो 42% का आपको ठीक ठाक रिटर्न है यहाँ पे नजर आएगा, लेकिन पूरा का पूरा जो छः महीना है कंसोलिडेट पे बिजनेस करने के बाद फाइनली यहाँ पे एक अपर सर्किट में कंपनी खड़ा है, ठीक है, ब्रेकआउट के संकेत में खड़ा है। मैक्स वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे पूरा का पूरा साल में कंसोलिडेटेड जोन पे बिजनेस किया, फाइनली आपको इस लगभग इन सारे हाइस के आसपास इसका शेयर प्राइस इस वक्त खड़ा है, ठीक है। ग्यारह परसेंट का रिटर्न है, बहुत ज़्यादा नहीं है। मैं आपको मैक्स फाइव ईयर का दिखा देता हूँ तो आपको यहाँ पे मौका किस तरह से बन चुका है आप देख सकते हो। बीते पाँच सालों के मुकाबले में नब्बे परसेंट का जो है गिर चुका है ये पर शेयर, नब्बे परसेंट गिर चुका है। मैक्स टू मैक्स अगर देखेंगे तो मैक्स टू मैक्स में आपको दिखेगा, सेम दिखेगा, नब्बे परसेंट गिर चुका है ये शेयर। तो कभी भी शेयर्स को ऐसे टाइम पे बाय करना चाहिए और यहाँ पे महंगे वैल्यूएशन में आपको एग्जिट होना चाहिए। हालांकि आज अभी भी इस कंपनी का जो वैल्यूएशन है थोड़ा सा महंगा है। तो लिस्टिंग हुआ था ये कंपनी 2018 में, दस रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस था, दस का शेयर गिर के यहाँ पे पच्चीस तीस पैसे पे भी आ चुका था, ठीक है। बट फाइनली यहाँ पे एक रुपये का शेयर खड़ा है, एक रुपये के पास आके, तो एक चांसेस है यहाँ पे कचरा कचरे के प्राइस में बाय करके आपको महंगा जब हो जाता है तभी आप यहाँ पे सेल कर सकते हो, ठीक है। तो आपका क्या POINT OF VIEW रहा इस कंपनी को लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। दोस्तों वीडियो यहीं वाइंड अप करते हैं और आप किसी भी कंपनी पे निवेश करने से पहले अपनी तरफ से कंपनी का फंडामेंटल को जरूर समझ लेना, ठीक है। उसके बाद ही अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ सलाह मशवरा करने के बाद निवेश करना, क्योंकि पेनी स्टॉक्स बहुत ही रिस्की होता है, आपको डुबो भी सकता है, आपको मालामाल भी कर सकता है। तो हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले video में एक और ऐसी ही जानकारी के साथ। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।